वेल्कम बेक तो अबर यूट्यूब चैनल सान व्लोग दोस्तों कैसे आप लोग उम्मीद करता हूं बाई एच्छे हूं गाइस जैसा कि आप लोग आज समनेल देकर समझ गए होंगे कि 140 मार्क्स आने पर भी एडवांस टेफ्ट में NPCL में क्यों नहीं सेलेक्शन होता है बा कि बहुत सारे लोग जो टॉपर्स होते हैं वो तक गलती कर देते हैं तो इस टॉपिक के उपर वीडियो होने वाली है उससे पहले अगर आप लोग कि हमारे चैनल पर नहीं है तो जल्दी से सब्स्राइब कर दीजे अपने दोफ्तों में भी शेर कर देना और गाइस आज क जो लोग एंपी शेर की तयारी करना चाहते हैं वो लोग मुझे पेड मेंबर्स बन सकते हैं ठीक है पेड ग्रूप जोइन कर सकते हैं इंस्टाइग्राम या टेलिग्राम पर मैसेज करके हमेशा के लिए मुझसे जोड़ सकते हैं सारी information मिलेंगी आपको पूरा course मिल जाए कि NPCIL में एडवांस टेफ्ट में 140-145 नमबर आने के बाद भी selection क्यों नहीं होता है तो उसका एक reason है देखो एक आपने वीडियो देखी होगी जो कि मैंने अफिस्टेंड ग्रेड बन की मानवेंदर भहिया की मैंने बनाई थी थमने लगा दे रहा हूं मैं ठीक है उनकी मैं मैंने यह बनाई थी तो आप लोगों ने देखा होगा कि उनके 134 नमबर थे लेकिन कट-off कितने पर गई थी 126 फे लेकिन उनका फिर भी नहीं selection हुआ था आखिक क्यों ऐसा क्यों होता है जो लोग आई टी आई वाले अब मैं आई टी आई से लेकर चलता हूं आई टी आई से 40% और 30% तो कितना होता है मतलब जनरल वालों को 60 नमबर लेकर आने और SCFT OBC और EWS को 30% मैं मतलब डेर सो मैं से 45 नमबर लेकर आने हम FTS 2 में पहुंच जाएंगे ठीक है अब यहां पर क्या गलती करते हो आप लोग आप FTS 2 में तो पहुंच जाएंगे आपकी कॉपी तो चेक हो जाएगी ठीक है बहुत सारे लोग FTS 1 पर फोकुस नहीं करते क्यों क्योंकि आप लोगों को पता है कि FTS 2 में जब जाएंगे तो उसी से मेरिट बनेगी उसी से आपका शेलेक्शन होगा लेकिन कहीं ने कहीं जो आप FTS 1 की गलती कर रहे हो ना बहुत बड़ी गलती कर रहे हो उससे पहले पहले वीडियो को लाइक कर दो ताकि ऐसी इंफॉर्मेशन आपको पूरी सबी के बारे में बताऊँगा कि कैसे कैसी सेलेक्शन होते है इन में है न तो क्या होता है जैसे इफ्टेज वन में आप लोग पहुंच गए मतलब आपने इफ्टेज वन क्वालिफाई कर लिए मान लीजे आपके नमबर आगे साथ ओबी सी से हो आपके 45 लाने से साथ आग आप चलेगे इफ्टेज डू में अब वहां पर क्या हो रहा है आपके मान लीजे देखो पांस से छहजार मतलब सौरी पांस से छहजार एक ट्रेड में कैंडिडेट्स बैठ थी जिसमें कि आप लोग अंदाजा लगा सकते हैं कि जरूरी नहीं कि आपके ही सेम मार्क्स मतलब मेरे आगे 140 ठीक है और कुछ नेगिटिम में कटगे कुछ टोटल मार्क्स आगे एडवांस में 140 अब मेरे जो दोस्त है या कोई भी बराबर में बैठा है उसके भी 140 आगे तो अब दोनों के मार्क्स होगे सेम दोनों के मार्क्स होगे सेम अब एनप बाले कैसे आई-जो कहते हैं न टाइ हो जाएगा अब यहां से होता है ठीक है उनके f Bella का वो लोग क्या करती है इफ्टेंजंब में जाएंग इंगे कि कि से मार्क्स ज्यादा थे मतलब जो लोग सिम है अब वो उन लोगों के चेक कि आएँगे कि सके मार्ग्स ज्यादा ते हैं जिसके मार्ग्स ज्यादा होंगा उसको पहले को वाले को से से आपना यह अगर किया होता अगर जोसторов हे मिल अग्रराम लोखे मैं कि सुझ में किसने रुप तो एक सेकंड पॉइंट यह हो गया मतलब दो पॉइंट हो गए आपके अब थार्ड पॉइंट क्या होता है यह चीज आपको कोई भी नहीं होताएगा और वीडियो अगर अच्छी लग रही हो तो जल्दी से लाइक कर दीजिए ऐसे ही होते हैं सेलेक्शन क्योंकि जरूरी नहीं है जब लाखों इस्टुडेंट से माल लीजिए मैं यह की बात नहीं कर रहा रेलवे बगएरा की तो भाई लाखों इस्टुडेंट के सेम मार्स आते हैं तब ऐसे ही सेलेक्शन होते हैं तो जो आप लोग जिस पर जिस क्वेस्टिन पर उसी क्वेस्टिन को अटेंब कीजिए उसी पर टिक कीजिए नेगेटिव बिल्कुल नहीं कर रहा है आपको लग रहा है कि 50-50 है तो वाई उस 50 को छोड़ दीजिए वरना वह आपका जो 50 है वह और मार्स लेकर चला जाएगा नेगेटिव मैं ठीक है तो यहां पर क्या होत जैसे आई-टी-आई वाले बनदें हैं वह फोकस नहीं करते हैं बहुत सारे लोग मेरे पास भी है रोग सिर्फ उतनीं की तैबाग से लिए तो आप से वह रहा है ऐसा नहीं कि ब्लिए को बस कदराले दो में तो जाएंगे अगर वहां से माक्स होते तो ये घृ Ost i3 में छलते थड़ पॉइंट पर चलते थड़ पॉइंट अगॉय्ड बनाय होता है कि किसी में सीवी टी वन उता उनली एक पेपर होता है उस क्या होता है आपकी देखिए जाती है qualification कि हाइफ qualification किसकी है बाई exam में फॉर्म भरते time पर question sorry application फॉर्म भरते time आपसे मांगा जाता है कि आपकी एक तो जिस post के लिए आप apply कर रहे हैं उसके equivalent आपकी qualification होनी चाहिए ठीक है उसके अलाबा आप जिस मतलब तो आपकी हाइफ qualification क्या है वो पूछा जाता है लेकिन बहुत सारे लोग नहीं डालते कि आरे याड 12 से हम तो 12 से डालते रहे हैं तो यह चीज़ गलत है आपकी हाइफ qualification आपको mention करनी है इक को में धियान रखिए गात से लेकिन पहले वीडियो को like भी करती है लाइक नहीं करते हो वीडियो बनाने का मन नहीं करता है लेकिन फिर भी मैं वीडियो बना रहा हूं तो बहुत सारी चीजह मिल आपको 2500 रुपे में मैं 8-10,000 रुपे का लाइफ टाइम के लिए दे रहा हूं लाइफ टाइम क्या आप लोग दो तीन साल चार साल ही महनत करोगे पॉइंट पर आते हूं अब क्या होता हां है आप क्वालिफिकेशन देखी जाती है सेकंड चीज आती है कि डेट बर्त बर्त सारे लोगों की मतलब कौण बड़ा है कौण बड़ा मतलब जैसे मान लेजे मैं 14 साल का हूं है न कोई है मुझसे 23 साल का या 20 साल का है ना तो अगर सेम सेम चीज़ें हो रही है अब मैं 24 साल गाहूं तो qualification मेरी जादा है ठीक है तो वो लोग priority मुझे देंगे ठीक है कि ये वन्दा थोड़ा education में जादा है ऐसा होता है बाई दर्नली एक्जाम से में बता रहा हूं मैंने बहुत जगा मैंने document verification कराया government में भी और private में ठीक है तब जाके मैं यह experience भी शेयर कर रहा हूं आप लोगों से तो यह होता है कि आप लोग इफ्टिज वन में महनत कीजिए भाई साव इफ्टिज टू तो देना ही देना है उससे cut-off आपकी बनेगी 146 भी marks आते हैं candidates के 148 भी आते हैं जो लोग 949 तक attempt किये पचास में से 49 एक एक attempt नहीं किया 142-42 marks आएं plant operator में जो 2022 की बात कर रहा हूं ठीक है तो यह information एक real information है आपको इफ्टेज 1 में भी महनत करनी है इफ्टेज 2 में भी आप लोगों का selection इसलिए रुख जाता है बहुत सारे लोगों का कि से marks आने पर आप लोग पहले वाले को ignore कर देते कि भाई मुझे तो खाली पहले में पास होना है तो ऐसी गलती कभी मत करना गाईज ठीक है और वीडियो कैसी लगी हो तो मुझे जरूर बताइएगा और कल वीडियो आएगी एंपीचल ग्रेड वान हो या कोई भी हो सभी के लिए तो ओके थैंक्यू सो मच